हेलो दोस्तों कैसे आप सब उम्मिद करती हूं स्वस्त मस्त हो गया तो आज हम ले आए हैं जैपूर की जालानी की पहाड़ीों की सुरंग देखे जालानी की पहाड़ीों की सुरंग है जो कि अभी बाए न्यू कंस्ट्रक्शन हुआ है इसका तो चलते हैं अंदर की तरफ औ और जैपूर को connect करती है तो इन तीनों को मिलाके एक golden triangle tourism को यह बहुत बढ़ावा दे रही है तो अब देखिए हम चल रहे हैं अंदर की तरफ और सुरंग के अंदर हम बताएंगे कि आपको क्या-क्या विसेस विसेस्ताओं से यूगती यह सुरंग है तो अंदर की बात करें तो यहाँ पे proper lighting लगी हुई है और यहाँ पे exhaust fence भी लगे हुए हैं आपको sensors लगे हुए हैं दुरगटनाओं से बचने के लिए और देखिए side side में आपको दिख रहा होगा यह pedestrian path भी बना हुआ है कि पैदल लोगों को चलने के लिए भी side side में बेवस्ता है ऐसा generally आपको tunnels म नहीं देखने को मिलेगा लेकिन यह बहुत ही अच्छी tunnel है जो कि जालानी की पूरी पहाडी को काट के बनाया गया है इससे आगरा दिल्ली और जैपुर की जो बीच की दूरी है वो काफी कम हो गई है यह connect हो गया है तो बने रही है देखते हैं आगे इस सुरंग में और क् पा रहा है यहाँ पर वाई-फाई की सुविधाय भी है इसके अंदर और बहुत सारी विसेस्ताओं से यह युक्त है जो कि एक नए जमाने की ही सुरंग है तो यह अभी कुछ दिन पहले ही बनाई गई है तो देखे इसमें और क्या क्या है अब हम निकलने वाले हैं इसे बाहर की तरफ देखे बाहर जालानी की पहाडियां है इन्हीं को काटके यह सुरंग बनाई है यह बहुत ही सुन्दर न जा रहा है यहाँ का दोनों तरफ का तो ऐसा लगता है कि कहीं हम टूरिस प्लेस पे आ गए हैं और वैसे भी जैपुर तो एक टूरिस प्लेस है तो यह पहाडियां देखने में बहुत ही सुन्दर लग रही है और इनके उपर यह जो छोटे-छोटे पेड़ है यह तो इस पर कमाली लग रहे हैं तो जब मैं इस टनल के बाहर थी और गुसने वाली थी तो मुझे पता ही नहीं था कि यह टनल के अंदर से गुस के बाहर सुन्दर न जा रहा है और मैं बिल्कुल शॉक्ड रहे गई जब मैंने इनके देखा तो अगर कभी आपको दिली आगरा के कनेक्ट वे में जाना हो मैं जा रही थी मैं जा रही थी अपने होम टाउन और मुझे इसी वे से गुजरना था तब मैंने से दिका और मैं कि आखा जैपूर की इस नई नौ निर्मित सुरंग जो कि जलानी की पहाड़ियों को काट कर बनाए गए बहुत ही अच्छी सुरंगए अगर कभी आपको आगरा जाना हो जैपूर से तो जरूर आपको देखनी को मिलेगी मैं जा रही थी अपने होम टाइम तब मैंने ये देखी थी और बहुत ही अच्छी लगी मुझे तो ऐसे ही बने रहे हैं मेरे ब्लॉग में और देखते रहे हैं मुझे सपोर्ट करते रहे हैं मिलेंगे नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई